तो आप सभी लोग को पता है 21 डेस का लॉगडाउन है इसके लिए मैंने कार रिव्यू स्टार्ट किया हूँ दो वीडियो अल्रेडी मैंने बना चुका हूँ हिंडा एसेंड और मारोती सुजू के सुफ डिजायर कार पे अगर अभी तक आपने वीडियो ने देगी तो डिस इसे प्राइज है नौल तो मैं बता ही रहा उसके अलागे तो आप चाहते हो कि मैं और चीजे कवर करो तो मुझे कमेंट सेक्षिन में आप कमेंट करेंगे बता सकते हो मैं ट्राइ करूंगा वो भी चीज एड़ करो हुंडा सिटी करेंटली बस पेट्रोल में अवेलेबल है डीजल का मॉडल आई थिंक सो एक से दो मेने में अवेलेबल हो जाएगा तो मॉडल वाइज मैं आपको प्राइज बता दूंगा आइज म आपको पेट्रोल ऐन राइबल का प्राइज फ्ल्रटि फिस्वि थेक्व आमैनोल का प्राइज हे त्रूं दे नाएज भर मॉड थेक्वेश्टी नाटेच सेट्रिदा क्रेटीं अ ट्रूं फिस्विदी पैत्रोल हुतमयतिक प्राइज है 13,08 ό 1363 जैट्स पैट्रोल मैनुवल का प्राइजर 14, 9 on rester 86 वी एक सिव ट्यविट पै्त्रोल आॉ्टमेटिक प्राइज है 15 3,P6000 1, ये मैंने आपको प्राइज में बताया ये ये वन्रोड प्राइज से डिली अगर हम mileage की बात करते तो petrol manual में mileage मिलेगा आपको 17 का और petrol automatic में mileage मिलेगा 18 का as per AR AI अगर हम engine की बात करेगे तो 1497 cc का engine है इसके अंदर आपको 117 bh power मिलेगा और 145 nm of torque अगर हम safety wise बात करते तो ये कार में आपको दिया जाएगा seatbelt warning, airbags, dual stage airbag उसके अलावा आपको दिया जाएगा middle rail 3-point seatbelt, tire pressure monitoring system अगर हम colors की बात करते तो ये कार आपको 5 color में आएगी, ward orchid pearl, golden brown metallic, modern steel metallic, radiate red metallic and lunar silver metallic बहुत hard होता है spell करने के लिए, I mean मेरे साब से अगर आप colors mention कर रहे हो, तो direct mention कर दो ना red होता है, brown होता है, silver होता है बट उसमें जो एक-एक words डालते है, मतलब automobile industry वाल है, जैसे radiate हो गया, lunar हो गया, तो मेरे जैसे pronounce करने वालों को थोड़ी सी problem होती है बट आप लोग के लिए मैं जितना हो सकता है best दूँगा, क्योंकि ये मेरा third review वीडियो है, तो जितना हो सकता है, मैं मेरा best देती जाऊँगा, क्योंकि इंग्लिश में थोड़ा मैं इतना अच्छा नहीं हो, बट मैं try कर रहा हो, जितना हो सकता है best दूँगा और अगर हम ये कार को compare करेगे, तो ये कार हम compare कर सकते है, skoda rapid से, maro 30 suzuki siyaas से, hyundai verna से, toyota yaris से, toyota corolla और fox wigan went home बट अगर personally अगर मुझसे पूछना चाहते हो कि ये कार में आप कुन सी purchase करोगे, तो I would suggest first is honda city and second one is skoda rapid मुझे पता है maintenance wise skoda काफी costly है, as compared to जो मैंने models बताया हो, but safety wise एक number है, but at the same point we are talking about honda city, to honda city also best car, maintenance wise भी काफी अच्छी है, और अगर आप चाहते हो कि maintenance की regarding भी मैं अलग से video बनाओ, हर एक models, हर एक brands के, तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो, मैं ट्राइ करूँगा आप लोग के इस आप से video बनाओ, तो गाइस चलो फी मिलते हैं इस इसको इनव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाबाई, टेक केर, लव यौल, और हाँ यहां यहां तक वीडियो दे आप मैं यहांग